तो देखिए आज हम आपके लिए लेके आए हैं बिल्कुल यूनिक रेसिपी लॉंग लटा नमकीन मठ्री देखिए बिल्कुल गोल्डन और क्रिस्पी और करारा बिल्कुल बना हुआ है और कितना अच्छा लग रहा है लॉंग लटा बनाने के लिए 200 ग्राम मैदा लिया है और 50 ग्राम देशी घी गरम करके डाल दिया है और छोटी चमच से आधी चमच अजवाईन क्रस करके डाल दिया है और स्वात के अनुसार नमक ले लेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे और देखिए ये बनने लगा है और इसको गुनगुने पानी से हम इसको पूंद लेंगे और इसको सॉप्ट डो विल्कुल नहीं बनाना है टाइट डो बनाना है क्योंकि अगर खस्ता चीजे कुछ भी बनाना है तो उसके लिए और गीली टॉबल से कवर करके रख देंगे और अब देखिए ऐसे हम तीन बड़े-बड़े काट लेंगे और इसको बड़े साइस का पेल लेंगे और ये काफी बड़ा रहेगा जैसे कभी-कभी गुजिया बनाने के लिए हम बड़ा सा आटा का एक पेड़ा लेते हैं उस इसकी थिकनेस इतनी है ना ज्यादा मोटा है ना पतला है और ये मैंने तीन धकन ले लिया है और ये सबसे बड़ा वाला धकन है मैंने इसके कटिंग से इसके साइज से सारी पूरियां कट कर ली हैं तो देखिए बहुत आसानी से ये अलग हो जाता है आपके पास अगर बि से कट करके रखा है और तीन साइज के ढगकन मैंने लिये हैं तो सबसे बड़ा साइज यह है तो अब दूसरा वाला हम बना लेते हैं और इसी तरह जैसे पहला वाला लोई लेके और हमने इसको बेल के बड़ा सा एक रोटी का आकार दिया अब इससे देखिए इससे थोड़ा तो यह देखिए बहुत आसानी से निकल गया है और बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ही देखने में सुन्दर होता है और अब यह देखिए तीसरा साइज भी मैंने बेल लिया है लेके और यह दो साइज हो चुका है अब यह तीसरा साइज और तीसरा मैंने पेपसी की मट्रियां बन रही है तो मैंने एक चपमच मैदा लिया है थोड़ा सा इसमें पानी डालके मैंने एक घोल तैयार किया है जो मैं इसको फिक्स करने के लिए रखती हूँ अब देखिए तीनों साइज कट गया है और थोड़ा सा मैंने लॉंग ले लिया है तो पहले मैं बड़ा साइज लूँगी और इसमें थोड़ा सा महदे का घोल लगा लूँगी और इसके उपर ये रख लूँगी इससे चिपक जाता है और फिर तेल में अलग नहीं होता है अब ये थीसरा साइज ले ले लेंगे तो इसी आकार में आप चार ढकन या चार कटर लेके या पांच साइज जो भी लेके कई लेर आप इसमें बना सकते हैं अब इसमें लॉंग फिक्स कर देंगे जिससे चारो आपस में चिपक जाये और बस चाकू से इसको घुमा घुमा के कटिंग कर लेंगे बस थोड़ा थोड़ा सा ऐसे करके जितना बड़ा होगा चार जगे कट कर सकते हैं या पांच इसमें पंखुडी बनेंगी तो बस ये पूरा तैयार हो गया देखे और लॉंग को अच्छे से फिक्स कर देंगे और इसी तरह से हम दूसरा बना लेते हैं और चाहें तो आप इसमें पानी भी लगा सकते हैं लेकिन ये मैदे का घोल जो होता है बहुत अच्छे से चिपक जाता है फिर ये खुलता नहीं है आप चाहें तो लॉंग लगाने के पहले भी कट कर सकते हैं बहुत आसान होता है बाद में लॉंग लगा सकते हैं ये यह सारी बना के तयार है हमारी लॉंगलत बना के भop और भी मट्रि फ्रखाते हैं तो बहुत यह पहुत ही जादा खाने की घरते हैं तो ऑफाकट घाय कर लेते है विधियम फ्रेम फ्लेम अब ट्यार करọn करें जरके लिए गरम होने के लिए और जब हम इसको सब डाल देंगे उसके बाद हम घीमा कर देंगे क्योंकि बहुत ज्यादा हाई फ्राइ करेंगे तो इसमें तीन लेयर है यह जलने का भी डर रहता है और उपर से जलेगा और नीचे से अंदर से पूरा कच्छा रहेगा इसलिए इसको बिल्कुल लो फ्रेम पे हमें चा और देखिए एक भी लॉंग नहीं निकलती है और एक भी लेयर इसका खुलता नहीं अलग नहीं होता है तो कि इतने अच्छे से महदे का जो गोल है वो अच्छे से इसमें पकड़ लेता है और बहुत धीमी आज़ पे इसको पकाना है फ्रोड़ा टाइम लगता है जैसे सम एर टाइट कंटेर में बंद करके श्टोर करके रख सकते हैं एक महीने तक के लिए और जब भी आपको चाय पीना हो जब भी आपको मन हो तुरंत आप इसको निकाल के और चाय के साथ खा सकते हैं तो देखे इतना एकदम गोल्डन हो गया है और अंदर तक बिल्कुल सीथ ज़्यादा अच्छा लगेगा तो देखे कितना सुंदर दिख रहा है खाने में तो और भी ज्यादा सुंदर दिखेगा और टेस्टी लगेगा तो कैसी लगी मेरी रेस्पी एक बार इसको ट्राइब जरूर करिएगा तो जैसे यह ठंडे हो जाएंगे एकदम तो एकदम ह जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें मिलते हैं ऐसी किसी नई रेस्पी के साथ तब तक थैंक्स फॉर वाचिंग बाई बाई